नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है DIVYA GYAAN के यूट्यूब चैनल पे और मेरा नाम है दिव्या मिश्रा। मैं आपके सामने आज उपस्थित हूँ 19 नवंबर 2023 को हुए exam cooperative supervisor and environmental supervisor और जिसके सॉल्यूशन के साथ मैं आपके सामने उपस्थित हूँ। और अभी हम एक से लेकर सौ तक के इसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन, मंगल पांडे किस रेजिमेंट के सिपाही थे? तो इसका जो राइट आंसर है वो है B, thirty four we Bengal native infantry. Second question देखिए, योजना आयोग को नीति आयोग द्वारा निम्न में से किस वर्ष प्रतिस्थापित किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, 2015। तीसरा देखिए, स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को निम्न में से किस वर्ष संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? तो इसका राइट आंसर है बी, 1993। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन बजट को तैयार करने और उसको संसद में प्रस्तुत करने के लिए उत्तरदायी है? तो राइट आंसर है इसका बी, आर्थिक मामलों का विभाग बी। नेक्स्ट देखिए, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, गोदावरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2001 से 2011 की अवधि के दौरान निम्नलिखित में से किस राज्य में अधिकतम जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई? तो उसका राइट आंसर है A Bihar. Next, Asian athletics championship 2023 में निम्न में से किस देश ने पदक तालिका में सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया? तो उसका राइट आंसर है बी, चीन ने। नेक्स्ट, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत निम्न में से किस क्रमांक पर है? तो इसका राइट आंसर है सी, एक सौ इकसठवां। नेक्स्ट देखिए, ई डब्ल्यू एस आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग आरक्षण के लिए भारतीय संविधान के निम्न में से किस अनुच्छेदों में संशोधन किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, 15 और 16। नेक्स्ट देखिए, वह जगह जहां पर चंद्रयान थ्री चंद्रमा पर उतारा गया डैश के नाम से जाना जाता है। तो उसका जो राइट आंसर है वो है C, Shiv Shakti point. Next, Ramayan एवं महाभारत काल में उत्तराखंड क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था? तो साथियों जो इसका आंसर है वो जो हमने सर्च किया है उसमें पवित्र भूमि भी बताया गया है, कहीं पर हिम भूमि भी है। तो ये अब डिपेंड करेगा आयोग पे कि वो कौन से आंसर को सही मानता है। तो फिलहाल के लिए इसका आंसर हम बी की ओर चलते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? इसी प्रकार इसका जो है बी, कंडार दानपात्र चंपावत, ये इसमें सुमेलित, सुमेलित नहीं है। बाकी जो तालेश्वर दानपात्र है इसका आंसर अल्मोड़ा ही है। पा-, पांडुकेश्वर दानपात्र ये चमोली है और भूदेव की प्रसिद्धि ये बागेश्वर है। तो इसका जो आंसर है ये है बी। नेक्स्ट, जाकड़ा पर्व किस जनजाति से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, जौनसारी। नेक्स्ट, प्रसिद्ध मौन मेले का संबंध किस नदी से है? तो वो है अगलाड़ नदी से। राइट आंसर है इसका ए। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड के निम्न जनपदों में से किसमें सबसे कम लिंगानुपात है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, देहरादून। नेक्स्ट, वन अनुसंधान केंद्र एफआरआई देहरादून निम्नलिखित में से किस वर्ष स्थापित था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, 1906। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में निम्नलिखित किस धाम में सर्वाधिक तीर्थयात्रियों द्वारा वर्ष 2022 में दर्शन किए गए? तो इसका जो राइट आंसर है वो है A, Badrinath. Next, Pandit Deendayal Upadhyay home stay Vikas Yojana Uttarakhand में प्रारंभ हुई थी, तो, तो इसका राइट आंसर है डी, 2018। नेक्स्ट देखिए, उन्नीस, एक परीक्षा में एक छात्र को प्रत्येक सही जवाब देने पर चार अंक मिलते हैं और प्रत्येक गलत जवाब देने पर एक अंक कम होता है। यदि उसने सभी साठ प्रश्न हल किए हैं और 130 अंक प्राप्त किए हैं तो उसके द्वारा सही हल किए गए प्रश्नों की संख्या, तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, थर्टी एट। और नेक्स्ट, नीचे दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या बताइए, जो इसमें इसका जो राइट आंसर है वो है C, thirty two. Next, sphygmomanometer यंत्र का उपयोग निम्न को मापने में किया जाता है, तो इसका राइट आंसर है बी, मनुष्य का रक्तचाप। नेक्स्ट, निम्न विकिरण की भेदन क्षमता सबसे अधिक होती है, तो वो होती है गामा किरण की, तो इसका राइट आंसर है सी। नेक्स्ट, कंप्यूटर कोड प्रणाली में निम्न सही है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है B, one nibble equal to four bit. Next, Dandi march शुरू हुआ था बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रुद्रमा देवी एक स्त्री शासक किस वंश से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, वारंगल के काकतीय से। नेक्स्ट, अब ये सब्जेक्टिव है जिसमें केमिस्ट्री पूछी गई है, तो सॉरी फिजिक्स, फिजिक्स से शुरू है, तो फिजिक्स से शुरू करते हैं। इसमें बताया गया है निम्न दिए गए नाभिकों में से समभारिक युग्मकों को चुनें, तो इसका जो राइट आंसर है वो है A, M G twenty four N A two four, तो इसका राइट आंसर ए है। अगला देखिए, एक इलेक्ट्रॉन एवं एक अल्फा कण को विश्राम की अवस्था से 100 वोल्ट के विभवांतर से त्वरित किया जाता है। इलेक्ट्रॉन एवं अल्फा, अल्फा कण के संवेगों का अनुपात क्या होगा? तो जो इसका राइट आंसर है वो है D, under root M E upon two M alpha. Next देखिए, 200 ग्राम द्रव्यमान तथा 1.5 मीटर लंबाई के किसी सीधे तार से 2 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। यह किसी एक समान क्षैतिज चुंबकीय क्षेत्र बी द्वारा वायु के बीच में लटकी है। चुंबकीय क्षेत्र बी का परिमाण ज्ञात कीजिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, जीरो दशमलव छः पाँच टी। नेक्स्ट देखिए, अवमंदित दोलन की यांत्रिक ऊर्जा ई को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए। यदि L और R क्रमशः प्रेरकत्व और प्रतिरोध को प्रदर्शित करते हों तो L upon R की विमाएँ होंगी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है C, M zero L zero T. Next, मूल बिंदु के परितः बल seven I three J minus five K का बल आघूर्ण ज्ञात कीजिए। बल जिस कण पर लगता है उसका, उसकी स्थिति सदिश है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए। नेक्स्ट, किसी व्यक्ति का भार 70 केजी है, वह एक गतिमान लिफ्ट में तुला पर खड़ा है जो 10 मीटर पर सेकंड की एक समान चाल से ऊपर जा रही हो, तो तुला के पैमाने का पाठ्यांक होगा G equal to ten M per metre second square. तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, सेवेंटी के जी। नेक्स्ट, खाद्य पदार्थ को एक प्रशीतक के अंदर रखने पर वह उसे 9 डिग्री सेल्सियस बनाए रखता है। यदि कमरे का ताप 36 डिग्री सेल्सियस है तो प्रशीतक के निष्पादन गुणांक का आंकलन होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, दस दशमलव चार चार। Next, three into ten raise power minus eight coulomb तथा minus two into ten raise power minus eight coulomb के दो आवेशों दो आवेश एक दूसरे से 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखे हैं। इन आवेश को मिलाने वाली रेखा के किसी बिंदु पर वैद्युत विभव शून्य है। तो साथियों, इसका जो आंसर है ये आंसर हम देखेंगे जब आंसर की आ जाएगी, क्योंकि इसका आंसर अभी मिल नहीं रहा है, तो इसीलिए इसे हम अभी पेंडिंग छोड़ दे रहे हैं। डिपेंड करेगा कि आयोग ने कौन से आंसर को इसमें सही माना है। तो एक दो ऐसे क्वेश्चन हैं जिनके आंसर नहीं मिल पा रहे हैं, तो इसे हम आयोग की जो आंसर की आएगी उसी के आधार पे हम इसे चेक करेंगे। तब तक नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है एबोनाइट की एक छः एम एम मोटी प्लेट को एक संधारित्र जिसकी प्लेट का क्षेत्रफल दो गुणा दस की घात माइनस दो मीटर स्क्वायर तथा जिसकी प्लेटों के बीच की दूरी जीरो दशमलव जीरो एक मीटर है को समांतर प्लेटों के बीच में डाला जाता है। संधारित्र की धारिता होगी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, ज़ीरो दशमलव दो नौ पाँच पी एफ। नेक्स्ट, गैल्वेनोमीटर को शंट प्रतिरोध को गैल्वेनोमीटर में किस क्रम में जोड़कर अमीटर में परिवर्तित किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, समांतर क्रम। नेक्स्ट, किसी लोहार, कोई लोहार किसी घोड़ा गाड़ी के लकड़ी के पहिए की नेमी पर लोहे की रिंग जड़ता है। सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पर नेमी तथा लोहे की रिंग के व्यास क्रमशः पाँच दशमलव दो चार तीन मीटर तथा पाँच दशमलव दो तीन एक मीटर है। लोहे की रिंग को किस ताप पर तप्त किया जाए कि वह पहिए की नेमी पर ठीक बैठ जाए? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, दो सौ अठारह डिग्री सेल्सियस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक टीवी टावर की ऊंचाई पिछहत्तर मीटर है। टीवी संचरण द्वारा प्राप्त होने वाले सिग्नल की अधिकतम दूरी तथा क्षेत्रफल क्या होंगे? पृथ्वी की त्रिज्या छः दशमलव चार गुणा दस की घात छः मीटर लिया जाए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, इकतीस किलोमीटर व तीन हज़ार अठारह किलोमीटर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। 111 को द्विआधारीय संख्या पद्धति में दर्शाते हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, सात। अगला, अर्ध तरंग दृष्टिकरण में यदि निवेश आवृत्ति 50 हर्ट्ज है तो निर्गम आवृत्ति क्या होगी? तो निर्गम आवृत्ति भी 50 हर्ट्ज। तो इसका राइट आंसर है डी। सही बर्नौली समीकरण का चयन कीजिए, तो इसका जो सही समीकरण है वो है ए, इसका राइट आंसर। अगला देखते हैं, तार में पदार्थ की प्रति एकांक आयतन प्रत्यास्थ सैंतीस ऊर्जा है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, डब्ल्यू बराबर हाफ, ये बी वाला आंसर इसका सही है। अगला देखते हैं, पोलोनियम की अर्धायु 140 दिन है, कितने समय में 16 ग्राम पोलोनियम में से 15 ग्राम पोलोनियम क्षय हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, 560 दिन। अगला, आर ओम प्रतिरोध के एक तार को 10 बराबर भागों में बांटा जाता है, फिर उनको समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, नए प्रतिरोध का मान क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, जीरो दशमलव जीरो एक आर ओम। तो इसका जो राइट आंसर है वो है फर्स्ट। अब देखते हैं नेक्स्ट, हिंद महासागर की औसत गहराई लगभग 3000 मीटर है। महासागर की तली में यानी तली में पानी का भिन्नात्मक संपीड़न डेल्टा वी अपॉन we होगा। दिया है कि पानी का आयतन गुणांक दो दशमलव दो गुणा दस की घात नौ न्यूटन मीटर पर स्क्वायर है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, एक दशमलव तीन छः प्रतिशत।
नेक्स्ट देखते हैं, किसी घन की प्रत्येक भुजा की माप सात दशमलव दो जीरो तीन मीटर है। उचित सार्थक अंकों तथा घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल एवं आयतन बताएं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, तीन सौ ग्यारह दशमलव तीन मीटर स्क्वायर, तीन सौ तिहत्तर दशमलव सात मीटर क्यूब। अगला, प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी के द्वारा उत्सर्जित प्रकाश का रंग निर्भर करता है, तो इसका आंसर है राइट डी, प्रयुक्त अर्धचालक के पदार्थ के प्रकार पर। नेक्स्ट, रेडियो एक्टिव क्षय के कारण यूरेनियम 92 नाभिक पी ए नाइन्टी वन में परिवर्तित हो जाता है। इस क्षय में उत्सर्जित होने वाले कण हैं, तो एक अल्फा कण और एक बीटा कण, तो इसका राइट आंसर है बी। नेक्स्ट, एक धातु का कार्यफलन फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। धातु की सतह से शून्य वेग के फोटो इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित कराने हेतु आपतित विकिरण की तरंग दैर्ध्य होगी, तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, तीन हज़ार एक सौ आठ एंगस्ट्रॉम। अगला, जब पीएन संधि पर अग्रदिशिक बायस प्रयुक्त किया जाता है तब विभव रोधक को वह कम कर देता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी। तनु विलयनों के अणुसंख्य गुणधर्म निम्न में से किस पर निर्भर करते हैं? कणों की संख्या पर। अगला, किसी तत्व की परमाणु संख्या उनके नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है, तो इसका राइट आंसर है बी। नेक्स्ट, एक फलक केंद्रित घनी एक एक कोष्ठिका में प्रति एक एक कोष्ठिका परमाणु की कुल संख्या जो होती है वो है चार। अगला, प्रथम कोटि अभिक्रियाओं के लिए वेग स्थिरांक के की इकाई होती है रेसिप्रोकल सेकंड, तो इसका आंसर हो गया डी। अधिशोष्य वह पदार्थ है जो दूसरे पदार्थ की सतह पर जमा होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए। नेक्स्ट, किसके बनने के कारण चीनी पानी में घुलती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण। एक वैद्युत अपघट्य के लिए वॉन्ट हॉफ गुणक का मान जो होता है वो है एक के बराबर, तो इसका राइट आंसर है C. C S three N H C S two C S three में एन परमाणु का संकरण क्या है? तो ये है एस पी टू संग, तो इसका राइट आंसर है बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में द्विशर्कराओं में किसमें फ्रक्टोज होता है? तो वो होता है सुक्रोज में, तो इसका राइट आंसर है सी। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है फ्लोरीन, तो इसका राइट आंसर है डी। क्रोमियम परमाणु में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है छः, तो इसका राइट आंसर है डी।
NaCl के थ्री एम विलयन का घनत्व एक दशमलव दो पाँच ग्राम एम लीट पर लीटर है। विलयन की मोललिटी ज्ञात कीजिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, दो दशमलव सात नौ एम। हेलोजन की इलेक्ट्रॉन लब्धि एंथैल्पी जिस क्रम क्रम का अनुसरण करती है वो है, इसका आंसर है A, chlorine, fluorine, bromine, iodine. गणितीय रूप में बॉयल के नियमों को दर्शाया जाता है। तो जहाँ तक इसका जो आंसर है वो तीनों ही ये इसके सही ऑप्शन दिए गए हैं, तो इस हिसाब से इसका आंसर है डी। निम्नलिखित में, निम्नलिखित अभिक्रिया में अंतिम उत्पाद सी अनुमानित करें। तो साथियों जो इसका आंसर है उसका आंसर अभी कंफर्म नहीं है, तो इसे हम छोड़ देते हैं, ये आयोग के आंसर की के आधार पर इस पर हम जाएंगे। तो इसलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। डीएनए में उपस्थित पेंटोज शर्करा है, तो, तो उसका जो राइट आंसर है वो है B, beta D two deoxyribose. Next, निम्नलिखित यौगिक का आईयूपीएसी नाम, तो इसका जो राइट आंसर है वो है B, one phenol ethanoic acid. Next, alpha D glucose तथा बीटा डी ग्लूकोज को कहा जाता है एनोमर कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर है सी। विलयन की मोलरता के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसका क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है सी, एक लीटर विलयन में घुले विलेय के मोलों की संख्या। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक कार्बन का अपररूप नहीं है? तो, तो इसका राइट आंसर है वो है सी, सिरेमिक नहीं है, तो उसका जो राइट आंसर हो गया है सी हो गया। नेक्स्ट, प्रकाश का कोलाइडल कणों द्वारा प्रकीर्णन कहलाता है टिंडल प्रभाव, तो राइट आंसर हो गया बी। निम्न में कौन सा टिंडल प्रभाव प्रदर्शित नहीं करता? तो इसका भी राइट आंसर है बी, आइसोटोनिक सॉल्यूशन जो है वो टिंडल प्रभाव नहीं दिखाता। निम्नलिखित में कौन सा जीवाणुनाशक औषधि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोजी थी? तो इसका जो राइट है वो है सी, पेनिसिलिन। नेक्स्ट, निम्न में कौन एक संश्लेषित संश्लेषित अपमार्जक का प्रकार नहीं है? तो वो है एक प्राकृतिक अपमार्जक। नेक्स्ट, प्राकृतिक रबर में प्रयुक्त होने वाला एकलक या मोनोमर कौन सा है? आइसोप्रीन जो है नेचुरल रबर का मोनोमर है। अब बढ़ते हैं साथियों नेक्स्ट बायोलॉजी के क्वेश्चन पे। पहला है, बिना निषेचन के ही बीज पैदा करने की प्रक्रिया के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो उसे एपोमिक्सिस कहा जाता है और हिंदी में इसे असंगजनन कहा जाता है। नेक्स्ट, त्रिसंलयन के लिए किस अन्य शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो त्रिसंलयन के लिए हम जो यूज़ करते हैं उसे हम बोलते हैं डबल फर्टिलाइजेशन, द्विनिषेचन इसे बोला जाता है। पत्ती के किनारों पर पानी का स्रावण कहलाता है बिंदु स्राव, जिसे गुटेशन भी कहते हैं। नेक्स्ट, पौधों में प्रकाश अभिक्रिया कहाँ होती है? तो प्रकाश वाली जो अभिक्रिया होती है वो थैलेकोइड्स में होती है, तो इसका राइट आंसर है बी। कार्बोहाइड्रेट का श्वसन भागफल आर क्यू जो होता है वो कितना होता है? वो होता है एक, तो इसका राइट आंसर है बी। नेक्स्ट, किसी केंद्रीय अक्ष से गुजरने वाली रेखा जंतु के शरीर को दो समरूप भागों में विभाजित करती है को कहते हैं। तो जो सिमेट्री होती है वो बाइलेटरल सिमेट्री होती है, जिसे कहा जाता है द्विपार्श्व सममित। तो इसका राइट आंसर है सी। आरएनए में कौन सा नाइट्रोजन सार पाया जाता है जो कि डीएनए में नहीं होता? तो राइट आंसर है सी, यूरेसिल जो है वो आरएनए में होता है, डीएनए में नहीं होता। डॉब्सन यूनिट का प्रयोग निम्न को मापने के लिए किया जाता है, तो वो ओजोन परत को मापने के लिए किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है सी। बाइल पित्त जूस की पाचन में क्या भूमिका होती है? तो ये क्या करता है, फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, तो वसा का इमल्सीकरण इसका राइट आंसर हो गया। तो इसका राइट आंसर है डी। नेक्स्ट, गोबलेट कोशिकाएं स्रावित करती हैं, तो गोबलेट जो सेल्स होती हैं वो म्यूकस रिलीज करती हैं, तो इसका राइट आंसर है ए। कोशिका चक्र की किस प्रवस्था में डीएनए का संश्लेषण होता है? तो एस फेज में होता है, तो इसका राइट आंसर है सी। निम्न में कौन सा कथन सही है? तो जो ये रिलेटेड है साथियों स्पर्म से, तो स्पर्म जो होते हैं जो वो किस फॉर्म में होते हैं, द्वितीयक शुक्राणु कोशिका और स्पर्मेटिड के फॉर्म में होते हैं, तो वो क्या होते हैं उस समय हैप्लॉइड होते हैं। तो ये कौन सा सही है? तो ये सी सही है इसका आंसर। नेक्स्ट, एफ एस एच पुटिका उत्पीड़क हार्मोन, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन जिन्हें कहा जाता है, निम्न में से किसके द्वारा स्रावित होते हैं? तो वो होते हैं एडेनोहाइपोफाइसिस, जिसे हम एंटीरियर पिट्यूटरी भी कहा जाता है, तो उसके द्वारा ये रिलीज होते हैं। तो इसका राइट आंसर है बी। आंतरिक प्रजनन क्या होता है? जब एक ही प्रजाति के निकट संबंधियों के बीच में क्या कराया जाता है, रिप्रोडक्शन करवाया जाता है, तो इसे ही हम क्या बोलते हैं, इनब्रीडिंग कहते हैं। नेक्स्ट, पृथ्वी का कौन सा क्षेत्र अधिकतम प्रजाति विविधता को प्रदर्शित करता है? तो इसका जो राइट आंसर है ए, अमेजन के वन, तो इसका राइट आंसर है ए। नेक्स्ट, एक संकटग्रस्त पादप को विलुप्त होने से बचाने के लिए कौन सा मेथड यूज किया जाता है? एक्स सीटू संरक्षण यूज किया जाता है। निम्न में से कौन सा एक क्रम फूड चेन को दिखाता है? तो घास, बकरी और मानव, तो इसका जो सही है वो है बी। नेक्स्ट, एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है? एनर्जी फ्लो जो होता है हमेशा क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल होता है, तो इसका आंसर ए सही है। पहला मानव जैसा प्राणी होमोनिड किसे कहा गया? होमो हेबिलिस को कहा गया, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी। किसके द्वारा प्रकृति में जीवन संघर्ष और योग्यतम की उत्तरजीविता के बारे में कहा गया है? वो है डार्विन ने, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए। नेक्स्ट, निम्न में से प्राणी जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा है? तो वो है इंसेक्ट वाला, जिसे हम आर्थ्रोपोडा कहते हैं, तो वो सबसे बड़ा फाइलम है, तो आंसर हो गया डी। विखंडी खंडी भवन पाया जाता है, तो ये एनालिडा और आर्थ्रोपोड में पाया जाता है, तो इस एग्जाम्पल में एनालिड में कौन आते हैं, केचुए आते हैं, तो इसका राइट आंसर हो गया सी। पादपों में जाइलम का कार्य क्या होता है? जल का परिवहन करवाना, तो राइट आंसर है ए। नेक्स्ट, आवर्त बीजियों में भ्रूणपोष ऊतक की प्रकृति क्या होती है? तो इसमें जो एंडोस्पर्म होता है वो कैसा होता है? त्रिगुणित होता है, तो इसका राइट आंसर है ए। सर्वाधिक प्रतिरोधक कार्बनिक पदार्थ पोलिन पाया जाता है, तो वो पाया जाता है पोलन ग्रेन के जो बाह्य चोल एक्साइन जिसे बोलते हैं उसमें पाया जाता है, तो इसका जो राइट आंसर हो गया वो है सी। तो साथियों इस तरीके से आज हमने सौ क्वेश्चन हल कर लिए हैं। इन क्वेश्चन में से किसी में भी आपको डाउट हो या को, कोई अदर ऑप्शन या आंसर आपको मिलता है तो आप ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। मिलते हैं इसके साथ नेक्स्ट क्वेश्चनों के साथ अगली वीडियो में। धन्यवाद।